आज आपके सामने एक इटालियन डीस को लेकर आया हूं जिसका नाम है चिकन मेलनेस यह आप इसको क्रिप्षी फ्राइड चिकन भी बोल सकते हैं यह इटालियन डेशों में बहुत सारे लोग पसंद करते हैं जब आप यह पूरा वीडियो देखेंगे तो आप भी इस चिकन क आपने घर पर बना सकते हैं आगे जाने से पहले आप तमाम लोगों को धने बाद जो जिन्होंने मेरा चैनल को सब्सक्राइब किया है दोस्तों ऐसा ही शेयर करते रहे ताकि आने वाले दिनों में मैं आपके सामने बहुत सारे वीडियो के साथ में खाना के रिशिपिक क्योंकि जब मैं नया वीडियो अप्लोड करूं तो आपके पास नोटिफिकेशन आएगा तो आप मेरे वीडियो को देख सकते हैं देखकर आप अपने घर में आराम से बना सकते हैं अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इसमें क्या क्या डलते हैं इसमें चाहिए आपको चिली फ्लेक्स है औरीगानो है रश्प पेपर है मेरे पास ब्रेड क्रम है इसको ब्रेड कर मनेशन करने के लिए और स्वाल्ट है और पासली चौब है यह मिउनीच यह टमेटर केचब है और यह टेबास को है कि चलिक दिए दोस्तो मैंने बता दिया आपको क्या का सामन जाता है कि रिवड चिकन में हम बनाएंगी कि रिवल चिकन का जो बहुत असन है। मैं बनाने जारा हूं कृफिट्सरी निया है जो म्यूनिस लेना आपको... आपको जितना सोस आई है उध् felt I was brought up.. तो ज्दा यह लेना हैं मैंने यहां पर करेंने ज्द लिया है मैं डालने जा रहा हूं लाए भाल टाएब लिःत हमाई दळाले हैं refers अब दाव बास को सॉस कि साथ से आठ बून डालना है अगर आपको ज्यादा ही इसको इसको च्छी तरफ से दिजेगा इसमें आप अगर आपको ऑलिव वाइल डाल सकते हैं इसको बढ़िया से अच्छी तरफ से फीड दिजेगा इसा अगर यह क्या है कोक्टेल सॉस पन गया अगर आपको लगेगे थोड़े इसमें केचप डालना है तो आप केचप एड़ कर देजगा मैंने डाल दिया है मैं आड नहीं करूंगा इसको अच्छी तरफ से फीब देजगा देखिए यह सॉस हो गया देखिए एकदम कलर बिल्कुल फाइन हो गया यह सॉस आपका रेड़ी है क्रिफशी फ्राइड शीकेन के लिए खाने के लिए यह सॉस एकदम बैतरिन टेस होगा क्योंकि यहां पर हमने तेबसको सॉस डाला है सॉल्ट प्रस पेपर और तमड़ के जब डाला है तो यह म्यूनिस के साथ में बहुत बैतरिन होगा अगर में ब लीजित के बात को चलीफलेक्स यह जो और शरस लिए ज्यादा नहीं डालना है थोड़ी ही केबी आठ कर देता हूं तो भी सौन्ड और याट कर देता हूं अब ये रेडी है देखे इसमें आपको पशुआ करते है अब यहां जाएंगे चिकन में अब ये अगर नहीं है तो आप कोई भी चीज से दबा सकते हैं अब देखिए यह इस तरफ से आपको दबाना है जोड़ जोड़ से फिर आप दबाने के बाद रेडी है यहां पी जो मसला मिला है थामनी यहां पो ऐसे डालना है यह जो मैनेशन है यह अंडा में सॉल्ड पेपर और च चरेश्टी होगा मैं इसलिए अभी बना रहा हूं कि आपको सामने बना कर दिखा रही है अब यह बिल्कुल रेडी है अब यह यहां पर ब्लेट कम लेट में पर्मशन टेस्ट के लिए बहुत बढ़िया टेस्ट होगा अगर आप पर्मसन चीज डालेंगे तो इसको ऐसे मिला देना है थोड़ी सी ब्रेट कम और लेता हूं चारा तरफ आप ऐसे फिला दीज़ेगा प्लेट में आप जो यहां पर जो यह मिला के रखा है हमने मैलेशन करके पहले अगर आप किसी अपने पत्नी को या पती को या अपने गल्फ्रेंट को सब्सक्राइश देना चाहते है तो आप दे सकते हो कितना हार्ट शेप में हो गया देखे यह हाट से बहुत सुंदर देखने में लगता है और खाने में बेक्रिप्सी और जो चिकन खाता वह बहुत अब यह बिल्कुल रेडी है देखिए यह बिल्कुल रेडी ऐसा हो जाएगा आप पर इसको फ्राइब करेंगे अ चलो इसको आप में फ्राइब करने जाएगा दोस्तों जैसे मैं पहले वीडियो में बताया आपको जैसे यहां पर डालके देखना है यह देखो यह उबल रहा है इसको मतलब आपका ठील रेडी है ज्यादा बहुत ज्यारा गरम भी नहीं करना है नहीं तो बहार में होना होता जाएगा आपको निकाल देना है रगर जादा तेल गरम यहार को तर्याइव कर देंदैं구요 मैं militar होता है तब तक प्राइब करते रहना है को वह दो आदे रहना है आप जैसे लाग हो जाएगा आपको आध चिक्ट बिल्कुल रहेडी यह भी सिटन देकि यह बिल्कुल रेडी है यह आपका तो दोस्तों मैंने आपको सब कुछ बता दिया है यह चिकन मेलनेज कैसे बनता है तो आप अपने घर में असान से बना सकते हैं इसको तो दोस्तों अगर आपको यह मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब और बेल